हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। आपको याद है कि पिछले एक लंबे समय से हम जलवायु परिवर्तन और वन्य जीवों के संरक्षण पर बात कर रहे हैं, यानी कि कॉप 27 की बैठकें हुई पिछले समय और कॉप 15 की बैठक हुई। कॉप यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 15, जो कि सीबीडी की बैठक थी, कॉन्फ्रेंस ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। तो इसके संरक्षण को लेकर के प्रयास देखने को मिलते हैं। लेकिन एक सवाल अगर आपसे ये किया जाए कि पृथ्वी के अंतर्गत हम सभी क्षेत्रों में संरक्षण की बातें कर रहे हैं, लेकिन अगर आर्कटिक और अंटार्कटिक क्षेत्र की बात आ जाए, यहाँ पर संरक्षण किया जाना क्यों महत्वपूर्ण होगा? संरक्षण किया जाए या ना किया जाए, वहां पर किस तरह की जैव विविधता मौजूद है और जलवायु परिवर्तन के प्रभावों का इन क्षेत्रों पर क्या प्रभाव होगा? ऐसा सवाल कभी भी पूछा जा सकता है आपसे, तो आप इसका क्या जवाब देंगे? तो आज के सेशन में हम इससे जुड़े कुछ जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे। टॉपिक भी इसी से संबंधित है और खबरें भी कुछ आई हैं। ऐसे में यह जो सब्जेक्ट है या फिर यह एरिया है और महत्वपूर्ण हो जाता है। जलवायु परिवर्तन कैसे प्रभावित कर रहा है आर्कटिक और Antarctica की जैव विविधता को, वहां पर भी कई सारे जीव जंतु मौजूद हैं। कुछ जीव जंतु इससे नकारात्मक प्रभावित होंगे, कुछ जीव जंतु सकारात्मक प्रभावित होंगे। इन सभी विषयों को देखेंगे। तो पहली न्यूज कहती है why Antarctica's emperor penguin could be extinct by 2100। दूसरी कहती है polar bears in key Canada region dying causes and effect. तो पहले में हमें यह पता चल रहा है कि 2100 तक कुछ प्रजातियां विलुप्त हो सकती हैं। कौन कौन सी हैं इनको देखेंगे। दूसरा, पोलर बियर्स को लेकर के जो ध्रुवीय भालू हैं, खासकर कहाँ पर, आर्कटिक क्षेत्र पर, तो ध्रुवीय भालुओं की आबादी तेजी से घटती जा रही है। इनके घटने का क्या प्रभाव होगा, वहां का पारिस्थितिकी तंत्र कैसे प्रभावित होगा, कौन से कारण है जिसके कारण इनकी संख्या में गिरावट आ रही है, कौन कौन से पहलू हैं। तो चर्चा क्यों की गई है इस पर थोड़ी सी और बात कर लेंगे। Antarctica की स्थिति क्या कहती है, इससे जुड़ी एक शोध भी प्रकाशित हुई है जो कि Antarctica क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए बताई गई है। उसमें कई सारी बातें हैं, कुछ बिंदुओं में उन्होंने कुछ उपाय भी सुझाए हैं कि कैसे हम इस क्षेत्र को संरक्षित कर सकते हैं। आर्कटिक की स्थिति भी देखेंगे, खासकर ध्रुवीय भालू के संबंध में। इसके अलावा शोध में क्या-क्या प्रमुख बातें हैं, उन्होंने क्या अनुमान लगाए हैं, क्या किया जाए बताया है, क्या निष्कर्ष हो सकता है, और एक सवाल जो कि मेंस में आपसे प्रमुख रूप से पूछा जा सकता है। अब प्रीलिम्स में कुछ फैक्ट्स हो सकते हैं जो पूछ लिए जाएं, लेकिन प्रमुख रूप से विश्लेषण करना यहाँ पर जरूरी होगा। जीएस पेपर 3 में पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी सेक्शन से यह विषय जुड़ जाता है। चर्चा क्यों की गई है, शोध से ही शुरुआत कर लें। शोध आई है जहां पर चार बातें प्रमुख है। पहला, भूमि आधारित जो Antarctica की प्रजातियां हैं वो सत्तानवे फीसद तक उनमें गिरावट आ सकती है अगर एक्सट्रीम लेवल पर इसी तरह से तापमान बढ़ता रहा 2100 तक। इस शोध पर अभी आगे विस्तार से हम बात भी करेंगे। इसके अलावा पारिस्थितिकी तंत्र के लिए जो संरक्षण के प्रयास हैं।
अभी किस तरह से वहाँ पर किए जा रहे हैं और किस तरह से किए जाने की आवश्यकता है, ये देखना होगा। क्योंकि संरक्षण के प्रयास अभी जो वहाँ पर हैं बहुत ही नॉमिनल हैं, बहुत ही कम है। इसके अलावा जो वहाँ पर शोधकर्ता जाते रहते हैं या फिर किसी तरह के टूरिस्ट जाते रहते हैं, इसका भी उस क्षेत्र में नकारात्मक प्रभाव देखने को हमें मिल रहा है। इस पर भी बात होगी। इसके अलावा इन्होंने दस प्रमुख रणनीतियों की बात की है कि इनको लागू करके हम कैसे छोटे छोटे संरक्षण के प्रयास करके यहाँ पर ठीक कर सकते हैं। दूसरी एक खबर इससे जुड़ती है, आर्कटिक महासागर में एक अंतर्देशीय समुद्र है, वहाँ पर ध्रुवीय भालुओं की संख्या में तेजी से गिरावट आ रही है। बेसिकली दो अलग अलग टॉपिक है, लेकिन हम इनको क्लब करके क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि हमें इसका प्रभाव समझना है और दोनों ही विषयों के अंतर्गत हमें दिखाई दे रहा है कि यह सीधे तौर पर जलवायु परिवर्तन से जुड़े हुए हैं। तो Antarctica की स्थिति को देखें, जहाँ पर प्रमुख खतरा है जलवायु परिवर्तन, जो कि वहाँ के पेड़ पौधों, जीव जंतुओं को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा सकता है और वहाँ की प्रजातियों को विलुप्त होने तक भी भेज सकता है। यह क्षेत्र अपने आप में बहुत ठंडा है, चूँकि ध्रुवीय क्षेत्र है तो पृथ्वी के नॉर्थ पोल में आर्कटिक है और साउथ पोल में Antarctica है। तो सबसे ठंडा भी कह सकते हैं, हवादार, सबसे ऊँचा, सबसे सूखा महाद्वीप है ये। कौन सा? Antarctica. तो प्रजातियों का यहाँ पर लंबे समय से, हज़ारों सालों से अनुकूलन हुआ है और अब जो जलवायु परिवर्तन की स्थितियाँ हैं वो पिछले लंबे समय से जिस हिसाब से वो अनुकूल हुई है उसके मुकाबले कहीं तेजी से घटित हो रही है। क्योंकि जलवायु परिवर्तन ऐसा नहीं कि पहली बार हो रहा है, ये पहले भी होता आया है, हजारों सालों से ऐसे सबूत हमारे पास है कि जलवायु में परिवर्तन होता रहा है। लेकिन अब जो है Global Warming की बात आती है तो अब हमें दिखाई दे रहा है कि इसमें बहुत तेज गति से बदलाव हो रहा है और ये तेज गति से जो बदलाव होगा तो जीव जंतु अनुकूलित जो हो जाएँगे केवल वही बचेंगे, जो नहीं हो पाएँगे वो जीवित नहीं रह पाएँगे। ऐसे में आपको दिखाई देगा कि तेजी से अनुकूलन होने में ज्यादा बड़ी संख्या उन जीवों की होगी जो अनुकूलित नहीं हो पाएँगे। आपने अनुकूलन वाले सेक्शन में पढ़ा है। तो इसमें कुछ पौधे हैं जो दो फूल वाले पौधे, hardy moss, लाइकेन, कई सारे सूक्ष्म जीव वहां मौजूद हैं, ठीक, कई सारे कॉम्प्लेक्स अकशेरुकीय जीव हैं बिना रीढ़ की हड्डी वाले। इसके अलावा कई सारे समुद्री पक्षी हैं जो वहां पर प्रजनन करते हैं। इसके अलावा वहां एम्परर और एडली पेंगुइन मौजूद हैं। इसमें Emperor Penguin को लेकर के विशेष तौर से रिसर्च बताती है कि इनकी प्रजाति आने वाले समय में नष्ट हो सकती है। इस क्षेत्र का क्या महत्व है, क्यों हमें यहाँ पर ख्याल रखना होगा कि हम जैव विविधता को बचा करके रखें। पहला, ये पृथ्वी और मानव जाति को अमूल्य सेवाएँ देते हैं। किस तरह की सेवाएँ, आप इस तरह से सोचिए, यह क्षेत्र जो ध्रुवीय क्षेत्र हैं वो जमे हुए हैं, तो पृथ्वी की जलवायु को और महासागरीय धाराओं को सीधे तौर पर ये प्रभावित करेंगे। पृथ्वी की जलवायु किस तरह से क्लाइमेटिक लेवल पर जो हवा इस ओर सर्कुलेट करती है, जो ध्रुवीय जेट स्ट्रीम है या फिर बाकी हवाओं की बात करें, वो यहाँ पर है। इसके अलावा महासागर के स्तर पर आप देखेंगे जो ठंडी जलधाराएं हैं वो भी महासागरीय करंट, ocean current जिसे बोलते हैं, तो उस रूप में प्रवाहित होता है। अगर ये ठंडा क्षेत्र तेजी से पिघलने लगेगा तो इन जलधाराओं पर भी प्रभाव पड़ेगा, प्लस वहां पर जो हवा ठंडी होकर के बैठती है उस क्षेत्र को भी वो प्रभावित करेगी। तो वायुमंडलीय परिसंचरण और महासागरीय धाराएं सीधे तौर पर इससे प्रभावित होंगी, जिससे पूरी पृथ्वी पर मौजूद अभी के समय जो क्लाइमेट स्थितियां या जलवायु दशाएं हमें दिखाई देती हैं वो इससे प्रभावित होंगी। आपने क्लाइमेटोलॉजी वाले सेक्शन में इसको पढ़ा होगा। अब हम इसके एक प्रैक्टिकल पर बात कर रहे हैं, यानी इसके अप्लाइड फॉर्म पर बात कर रहे हैं कि किस तरह से जलवायु परिवर्तन इसको प्रभावित कर रहा है। तो गर्मी और कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू का अवशोषण यहाँ दिखाई देता है। वैश्विक स्तर पर जलवायु नियंत्रण यहाँ पर दिखाई देता है। इसके अलावा चूंकि साउथ पोल में है इसलिए ऑस्ट्रेलिया का क्षेत्र यहाँ से नज़दीक है, तो ऑस्ट्रेलिया की जलवायु और ऑस्ट्रेलिया के मौसम पर यहाँ पर सीधे तौर से प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा Antarctica को कई लोग एक सुरक्षित और संरक्षित निर्जन और दुर्गम क्षेत्र भी मानते आए हैं। उनका मानना है कि यहाँ पर जो बर्फ है वो कई हजार सालों से या फिर लाखों सालों से जमी हुई है। ऐसे में इस बर्फ का भी एक वैज्ञानिक महत्व है कि हमें शुरुआती जीवन के बारे में जानने को मिलता है। ठीक, तो वैज्ञानिक दृष्टि से भी यह क्षेत्र बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए इसका संरक्षण किया जाना आवश्यक है। क्या-क्या प्रमुख चुनौती है इस क्षेत्र के लिए? पहला, जैसा कि हमने चर्चा की कि जलवायु परिवर्तन का प्रभाव सबसे ज़्यादा घातक हो सकता है यहाँ पर। जैसे जैसे Global Warming से जो गर्मी है वो बढ़ती जाएगी तो इस क्षेत्र में जो बर्फ मौजूद है वो पिघलती जाएगी। अब बर्फ के हिसाब से वहाँ पर जो जीव जंतु हैं खुद को अनुकूलित किए हुए हैं, वहाँ पर शिकार, भोजन, इसके अलावा उनका रहना, प्रजनन, बहुत सारी चीज़ें उसी आधार पर निर्भर होती हैं। तो एक श्रृंखला के बाधित होने से अगर शुरुआती जीव प्रभावित होगा तो आने वाले जीव भी पूरी चेन प्रभावित हो जाएगी। यानी बर्फ मुक्त क्षेत्रों का यहाँ पर विस्तार होने लगेगा और वन्य जीवों के लिए जो अभी आवास मौजूद है उसमें बदलाव होने लगेगा। चरम मौसमी घटनाएं जैसे कि हीट वेव्स भी हमें देखने को मिल सकती हैं, ये बड़ी एक चुनौती होगी। इसके अलावा पौधों और जानवरों को भी इससे काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने की आशंका है। इसके अलावा एक चुनौती यहाँ पर और भी है जो वैज्ञानिक प्रयोग यहाँ पर किए जाने हैं या किए जा रहे हैं, या फिर अगर कोई टूरिस्ट वहाँ पर विजिट करते हैं तो उनके होने से भी वहाँ पर जो जीव जंतु हैं उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है और काफ़ी ज़्यादा अलग तरीके से वो प्रभावित भी होते हैं। इसके अलावा सूक्ष्म जीवों के स्तर पर वहाँ पर विविधता आ सकती है।
आक्रामक प्रजातियां वहां पर और ज़्यादा एकत्रित हो सकती हैं जो कि वहां की ना हो, गैर देशज हो, जो स्थानिक रूप से ना पाई जाती हो। ये कुछ कारण बताए गए हैं। अब आते हैं शोध पर कि शोध में किन बातों को ध्यान में रखा गया है। तो अंटार्कटिक जैव विविधता संरक्षण, लॉजिस्टिक्स और पर्यटन, इन कुछ विशेष स्थितियों को ध्यान में रखते हुए यह शोध आई है। क्या बताती है? सबसे खराब स्थिति की यहाँ पर सबसे खराब और सबसे कम खराब दो स्थितियों की चर्चा है, तुलना की गई है कि अगर सबसे खराब यानी वर्स्ट केस सिनेरियो होता है तब क्या दशाएं होंगी और सबसे बेहतर होगा तब क्या होगा। तो सबसे खराब स्थिति में 2100 तक जो स्थलीय रूप से प्रजातियां रहती हैं, जैसे कि पेंगुइन या फिर कोई और प्रजाति, तो उसमें सत्तावन फीसद तक उनकी आबादी में गिरावट आ सकती है अगर यही स्थितियां बनी रही जो आज के समय हम बनाए हुए हैं मानव जाति के वजह से। दूसरा, अगर सबसे अच्छे फॉर्म में इसको देखें तो सबसे ज्यादा संरक्षण के प्रयास करने के बाद सैंतीस फीसद तक प्रजातियों में गिरावट आएगी। और चूंकि सबसे बेहतर रूप में भी हम जा पाए ये बहुत बड़ी बात है, इसलिए एक संभावित परिदृश्य बताता है कि पैंसठ फीसद तक पौधों और वन्य जीवों में गिरावट आ सकती है। अब इसमें एक पेंगुइन का नाम है Emperor Penguin, जिसकी हमने शुरुआत में चर्चा की, इसके विलुप्त होने की भी संभावना है और ये एकमात्र जीव है जिसकी विलुप्ति की फिलहाल बात की गई है इस रिसर्च में। इसके अलावा सूक्ष्म जीवों को भी खतरा हो सकता है, जैसे नेमाटोड कृमि और स्कॉटनेमा लिंडसे इसका पूरा नाम है। क्या है? वहां की एकदम सूखी और जमी हुई मिट्टी में रहता है, वहां पर बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। अगर बर्फ पिघलती है तो उस क्षेत्र की मिट्टी में नमी आ जाएगी, ऐसे में इसके जीवन को खतरा है। इस तरह के और भी जो सूक्ष्म जीव अभी वर्तमान में वहां पर रहते हैं, तो ये हुई खतरे की बात। लेकिन जरूरी नहीं है कि सभी प्रजातियां इससे नुकसान में ही होंगी। कुछ प्रजातियां ऐसी हैं जिनको शुरुआती रूप में इससे फायदा होगा जैसे जैसे बर्फ पिघलेगी। तो जैसे आर्कटिक के पौधे, मॉस और जेंटू पेंगुइन, ऐसी उम्मीद है कि इनकी आबादी में वृद्धि हो सकती है। तो कुछ इस क्षेत्र में मिली हुई स्थितियां दिख रही हैं, लेकिन ये शुरुआती रूप से इनको लाभ है। आने वाले समय में फिर इनको भी नुकसान होना शुरू हो जाएगा जैसे जैसे तापमान और गर्म होगा। एक स्थिति यहाँ पर आर्कटिक की भी है दूसरी न्यूज में, इसको देखें, जो कि नॉर्थ पोल वाली लोकेशन है। अब आर्कटिक महासागर में एक अंतर्देशीय समुद्र है कनाडा में, पश्चिमी हडसन बे, यहाँ पर ध्रुवीय भालू पाए जाते हैं। अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ आपको ये लोकेशन मिल जाएगी, हडसन बे का पश्चिमी हिस्सा। तो यहाँ पर कई सारे जो ध्रुवीय भालू हैं वो मृत अवस्था में देखने को मिले हैं। तो ये भी पता चला है कि कई बार वे भूख से उनकी मौत हुई है। जैसे कि इसमें जो मादा भालू हैं वो सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं और छोटे ध्रुवीय भालू यानी उनके बच्चे भी इससे ज़्यादा प्रभावित हैं। एक क्षेत्र है यहाँ पर चर्चिल, जिसको दुनिया की ध्रुवीय भालू राजधानी माना जाता है, यानी Polar Bear कैपिटल। तो ये भी बहुत ज़्यादा इससे प्रभावित देखने को मिल रहा है और यहाँ पर भी कई सारे ध्रुवीय भालुओं की मृत्यु हो रही है। अगर संख्या को देखें तो 2016 में 842 भालू थे यहाँ पर, जो कि 2021 में 618 भालू ही आज के समय रिसर्च के बाद पता चला है कि गणना में इतने आए हैं। 1980 के दशक के बाद से केवल इस क्षेत्र में पश्चिमी हडसन बे में लगभग 50 फीसद की गिरावट आ चुकी है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, इस बात को समझने के लिए आसान है कि वहाँ पर जो ठंडा मौसम है, आर्कटिक की जमी हुई बर्फ ध्रुवीय भालू के लिए बहुत महत्वपूर्ण है उसके जीवन के लिए, क्योंकि उसने अपने जीवन को उसी के हिसाब से ढाला है। अब वो वहाँ पर भोजन करता है, शिकार करता है, यात्रा करता है, प्रजनन करता है और आराम करता है। ये उसकी एक जीवन शैली है। अगर मान लीजिए बर्फ पिघलती है और कहीं तेजी से पिघल रही है, आज के समय हमें देखने को मिल रहा है कि सर्दियों में जो बर्फ जमती है वो कहीं लेट जम रही है और जो पिघलती है कहीं जल्दी पिघल जाती है। ऐसे में उस भालू को शिकार के लिए एक लंबा जो है दूरी तय करनी पड़ती है, तो उसके शरीर में मौजूद ऊर्जा भी नष्ट होती है और साथ ही उसको उतना भोजन भी नहीं मिल पाता। अब वो खाता है सील मछली, तो जो सील मछली है वो भी वहां पर उतनी मात्रा में उसको नहीं मिल पा रही। अगर बर्फ पिघल जाएगी तो वो सब समुद्र में चली जाएंगी। इसके अलावा जो तापमान है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहा है। चूंकि ध्रुवीय भालू की ही स्थिति की अगर समझें तो ये वहां पर शीर्ष शिकारी के रूप में देखने को मिलता है। तो जो वहां का पूरा पारिस्थितिकी तंत्र है वो इससे प्रभावित होगा, क्योंकि कई सारे जो छोटे जीव हैं जैसे कि वहाँ की लोमड़ियाँ या फिर कुछ और जीव, तो वो इनके भोजन पर, इनके द्वारा छोड़े हुए भोजन पर निर्भर रहते हैं। कई सारे ऐसे पक्षी हो सकते हैं, शिकारी पक्षी, जिनके द्वारा छोड़े गए भोजन को खाते हैं। अब उनको वहां पर नुकसान होगा। इसके अलावा अगर इनको वो मछलियां नहीं मिली तो ऐसा हो सकता है किसी दूसरे तरह के जीवों को, उन्हीं लोमड़ियों को खाना शुरू कर दे, तो इससे पूरा पारिस्थितिकी तंत्र वहां पर खराब हो जाएगा। जो छोटे पक्षी हैं वो, या फिर उन लोमड़ियों की बात करें तो वो एक तरह से स्केवेंजर माने जाते हैं, वहां पर उस भोजन को नष्ट करने में भूमिका निभाते हैं जो वहां पर सड़ सकता है या फिर खराब हो सकता है, जिससे सूक्ष्म जीव बहुत ज़्यादा फैल सकते हैं, बीमारियां बढ़ सकती हैं। तो पूरा इकोसिस्टम यहाँ से यहाँ का भी खराब हो जाएगा, कहाँ का, आर्कटिक का। तो अब एक सवाल यह है कि फिर क्या किया जाए, किस तरह से इसको संरक्षित किया जाए। तो शोधकर्ताओं ने कुछ यहाँ पर निष्कर्ष बताए हैं। उन्होंने कहा है कि अभी के लिए जो हम संरक्षण के प्रयास चला रहे हैं वो अपर्याप्त हैं। आर्कटिक को लेकर के कुछ प्रबंधन रणनीतियों की चर्चा की गई है, जिसमें से उन्होंने कहा है कि जलवायु परिवर्तन को हमने दो डिग्री सेल्सियस तक वृद्धि उसकी सीमित करने की बात की है, तो अगर हम वो कर लें तो भी बहुत होगा। इससे लगभग अड़सठ फीसद प्रजातियों को लाभ हो जाएगा। लेकिन ऐसा भी जरूरी नहीं है, कई सारी हमने पिछली शोधों को देखा जहां पर यह अनुमान है कि हम संभवतः दो डिग्री सेल्सियस की जो हमने एक लिमिट तय की है उसको ब्रेक कर जाएंगे। इसके अलावा गैर देशी प्रजातियों और बीमारियों के प्रबंधन की बात की गई है कि ऐसी प्रजातियों को हम वहां पर रोकें या पनपने से या पहुंचने से रोकें जो वहां की स्थानीय प्रजातियों को नुकसान पहुंचा सकती हैं, जिसकी वजह से बीमारियां भी बढ़ सकती हैं। इसके अलावा प्रजातियां जो मौजूद हैं उनको हमें सुरक्षित करना होगा। तो इसके लिए सी ओ पी फिफ्टीन की बैठक में जो फंड बनाए जाने की बात थी उसकी बात भी की गई है। यानी इक्कीस सौ तक हम प्रतिवर्ष तेईस मिलियन डॉलर का अगर खर्च करें तो भी यहाँ पर काफी हद तक संरक्षण किया जा सकता है।
इसके अलावा कार्बन उत्सर्जन को कम करने की जो वैश्विक लागत है वो इस खर्च में नहीं जोड़ी गई है। बहरहाल ये हम कह सकते हैं कि इस खर्च की जो बात है तेईस मिलियन डॉलर की, ये किया जाना अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण होगा जिस दिशा में यह शोध बताती है। क्योंकि अगर हम ओवरऑल देखेंगे तो ये बहुत बड़ी लागत नहीं होगी आज के समय में। जो नुकसान हम Global Warming के चलते वहाँ पर होने देंगे उसकी लागत इससे कहीं ज़्यादा बड़ी होगी। ऐसे में शोधकर्ता मानते हैं कि हमें कुछ फंड को खर्च करना चाहिए ताकि वहाँ पर संरक्षण किया जा सके। और एक जो पूरा आज के समय क्लाइमेट मौजूद है जहाँ पर नॉर्थ और साउथ पोल की जमी हुई बर्फ का तो महत्व है ही, वहाँ की जैव विविधता का भी बहुत ज़्यादा अपने आप में महत्व है, तो उसको हम संरक्षित कर सकेंगे। आज का सवाल क्या कहता है? सवाल इसी से संबंधित है। नई शोध बताती है कि जलवायु परिवर्तन का प्रभाव अब Antarctica और आर्कटिक के जीव जंतुओं पर पड़ रहा है। इन क्षेत्रों का जैव विविधता की दृष्टि से क्या महत्व है, चर्चा कीजिए। तो 250 शब्दों में अब आप इस उत्तर को लिख पाएंगे। जिन बातों को ही हमने यहाँ पर चर्चा की है उनको आप बेस बना करके इसको फ्रेम कर सकते हैं। तो आज के सेशन को यहीं विराम देते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।